के जरिये आज में आपको एक एसी आंगणवाडी दिखाऊंगा कि जे बाहर से तो सुन्दर दिखती है लेकिन अंदर से इस मकान का कंडिशन बहुत खराब हो गया है तो दो-तीन साल से ये मकान के सत से उपर से ओपड़े घीर रहे हो और निचे आंगणवाडी के बाला को ब बच्चे को बेठाना भी ठीक नहीं है और इसके स्टाप के लिए कभी न नुक्सन दायक है सब ने इस आगणवाडी की कारिया करता मेडम को मिलने से पता चला है कि कहीं बार इसने मोखी का या लेखित रजुआत भी की है लेकिन इस बात का कोई ध्यान नहीं दे रहा तो स से कहां बेठके पड़े वह भी बड़ी समस्या है यह पोशीना के पिपल या पंचायत की आंगणवाडी नंबर एक की में बात बता रहा हूं और वीडियो भी भेज रहा हूं आ मकान तो क्यां बने नथी रहा चुदे अमे सर्पत निये वाद करी ता लाटे निये वाद करी चा अरजियो ये आपिस साहे पन आ मारो कोई दोन दोर्तू नथी ओगणवाडी नू रविंद्र रफई साहे बाया ता यह वीडियो उत्तारी निये वाद करी ती साहिर ने नथी तो यह कशिउ थाइने साहे तो अरजा जिका नथी था मा साम तो यह ब्याशात होद नथी यह नथी था नथी नथी पोपड़ा उच चा पड़ूची चामा साम वह धार पड़ूची तो मने कही जोखम नहीं लागत हुआ अ में जोखम तो लागत स्वणवाड रह उ तो में रजवात करें सर्पद साहेबार आया था फोटा पाड इंजास तरलाटी शाहेब आया था जो इंजास किया था कि करी दिया हुई पर आज सुधी कोई जवाब मले ना थी पस तो आयाद ना थी ना बाता ना थी करी का खाली की का करी गया हूँ एप लुकी सुध ठीक से दन्य बाद